Subscribe करें India Trending News चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest news सबसे पहले पाने के लिए।
पिछले साल भारतीय टेस्ट टीम में अपना शानदार डेब्यू करने वाले Hanuma Vihari अब शादी के बंधन में बंध गए हैं। रविवार उन्नीस मई को पच्चीस वर्षीय Hanuma Vihari की शादी Designer Preeti Raj के साथ हुई। प्रीति राय और Hanuma Vihari लंबे समय से एक दूसरे को जानते थे। आप सभी को बता दें कि हनुमा और प्रीति की सगाई पिछले साल तेईस अक्टूबर को हैदराबाद में हुई थी। और इतना ही नहीं, शर्मीले स्वभाव के दिखने वाले Hanuma Vihari ने घुटने पर बैठकर प्रीति को शादी के लिए प्रपोज किया था। Hanuma Vihari की जानकारी भारतीय क्रिकेट टीम के फील्डिंग कोच are Shridhar ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से दी। आर श्रीधर ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में Hanuma Vihari और प्रीति राय की शादी की तस्वीर साझा की। I P L बारह के दौरान Hanuma Vihari श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम का हिस्सा थे। हालांकि पूरे टूर्नामेंट के दौरान Hanuma Vihari ज्यादातर बेंच पर बैठे ही नजर आए और उनको सिर्फ दो तीन मैचों में ही अंतिम ग्यारह में मौका दिया गया। Hanuma Vihari ने अपना टेस्ट डेब्यू दो हज़ार अठारह के इंग्लैंड दौरे पर विराट कोहली की अगुवाई में किया था। ओवल में टेस्ट डेब्यू करने वाले Hanuma Vihari ने अपनी पहली ही टेस्ट पारी में शानदार छप्पन रन बनाए थे। Hanuma Vihari ने टीम India के लिए अभी तक मात्र चार टेस्ट मैच खेले हैं और इस दौरान वह तेईस पॉइंट छियासी की औसत के साथ एक सौ सड़सठ रन बनाने में सफल रहे हैं। अगर आपको ये News पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और अपने व्यूज हमें comment करके जरूर बताएं। India Trending News की रिपोर्ट। सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग News के लिए।